Hey guys welcome to my YouTube channel English Jyoti classes आप यहाँ पे पढ़ेंगे क्लास नाइन से लेकर ट्वेल्थ तक का English prose poetry supplementary grammar के जितने भी इंपॉर्टेंट्स आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग हैं नरेशन वाइस सारी चीज़ें यहाँ पे पढ़ाई जाएंगी। आज हम लोग पढ़ेंगे क्लास टेंथ का first lesson ALetter to God जिसके राइटर हैं जुएल फुएंट्स। विश्वास विश्वास अगर सही जगह हो ना तो बड़े बड़े पर्वतों को हिलाया जा सकता है। तो अक्सर हम अपनी ज़िंदगी में समझ नहीं पाते कि किस पे विश्वास किया जाए, किस पे ना किया जाए। तो आज ये कहानी पढ़ने के बाद आपको समझ में आ जाएगा कि हमें अपनी लाइफ में विश्वास कहाँ करना चाहिए और कितनी गहराइयों के साथ करना चाहिए। और एक मूवी आई थी ओ माय गॉड, वो मूवी भी इस कहानी से काफ़ी रिलेट करती है। उसमें वो भगवान के ऊपर केस कर देता है, वो वहाँ अगेंस्ट था, लेकिन यहाँ जो है एक किसान जो है बहुत ही गहराइयों के साथ भगवान के ऊपर विश्वास करता है। तो चलिए कहानी को देखते हैं। ये कहानी है एक लेंचो नामक किसान की, जिसकी मतलब जिसके बाल बच्चों की पढ़ाई, जिसके घर के खर्चे, वो सारी चीज़ें किस पे थी? उसके कमाने का एकमात्र स्रोत था खेत। उसके भुट्टे की खेती करता था, एक किसान था। सारी चीज़ें लेंचो की ज़िंदगी में अच्छी चल रही थी, बस एक चीज़ की ज़रूरत थी और वो थी बारिश की। और बारिश की ज़रूरत क्या होती है वो एक किसान ही समझ सकता है। तो रोज़ लेंचो कहता है कि आज बारिश होगी, आज बारिश होगी, वो मतलब इंतज़ार करता है, डेली जाता है, मौसम देखता है। तो एक शाम को वो खड़ा रहता है तो देखता है बादल की हाँ आज बारिश होने वाली है। ऐसा होता भी है कि हमारे घर में जो बुजुर्ग होते हैं वो मौसम देख के बता देते हैं कि हाँ आज बारिश होने वाली है। तो वो अपनी पत्नी से कहता है, सुनती हो भाग्यवान, आज बारिश होने वाली है। तो कहती हैं ठीक है भाई, अगर भगवान ने चाहा तो बारिश होगी ही। और जैसा कि लेंचो ने भविष्यवाणी किया था, बारिश होती है। बहुत ही खुश होता है लेंचो की खुशी का ठिकाना नहीं रहता, उसकी पूरा परिवार बहुत खुश रहता है। जब वो बाहर आता है वो इतना खुश रहता है, कहता है ये जो बारिश की बड़ी बड़ी बूंदें हैं ना, बड़ी बूंदें, इन्हें दस सेंट, याद रखिएगा पेपर में पूछता है, और जो छोटी छोटी बूंदें थी उन्हें पाँच सेंट। कहता है अपनी फैमिली से ये जो बारिश की बूंदें हैं ये बारिश की बूंदें नहीं हैं, बड़ी बूंदें दस सेंट की हैं, छोटे बूंदें पाँच सेंट के हैं। वो पैसों से बूंदों की कंपेयर करता है, सोच लीजिए उसकी खुशी कितनी रही होगी। लेकिन उसकी खुशी ज़्यादा देर तक रुकने वाली नहीं थी, क्योंकि वो बारिश क्या हुई, पहले तो तूफान में बदल गई और फिर ओले पड़ने लगे, मतलब बर्फ के गोले पड़ने लगे। तो कुछ पहले तो उसे मतलब लगा लेंचो कि ठीक है अभी बारिश बंद हो जाएगी, बंद हो जाएगी, ये ओले पड़ने बंद हो जाएंगे, लेकिन ओले पड़ने बंद नहीं हुए, लगातार एक घंटे तक, याद रखिएगा एक घंटे तक एक घंटे तक ओले पड़ते रहे। पूरी खेत ऐसे सफ़ेद हो गई जैसे कोई सफ़ेद चादर बिछा दी गई हो या जैसे पूरी खेत में नमक पूरा छिड़क दिया गया। इस तरह से उसके खेत बर्बाद हो चुकी थी। जब ओले थम जाते हैं, ओले पड़ने थम जाते हैं तो लेंचो और लेंचो के दो बेटे रहते हैं, वो दोनों खेत में जाते हैं और वो लेंचो देखता है, कहता है कि इससे ज़्यादा अगर वो जो टिड्डी नहीं होती है फसल बर्बाद कर देती हैं, कहता है कि इससे ज़्यादा अगर टिड्डियों ने मेरे खेत पे आक्रमण किया होता तो कुछ तो छोड़ जाती, लेकिन इन बर्फ़ के गोलों ने तो कुछ भी नहीं छोड़ा। लेंचो बहुत ही उदास हो जाता है, बहुत ही ज़्यादा। वो रात लेंचो के परिवार के लिए दुखों वाली रात थी। पूरी रात वो सोच रहा था कि अब क्या होगा, इस साल हम लोग भूखे मरेंगे, क्या खाएंगे, मेरे पास कमाने का और कोई साधन नहीं है। पूरी रात, लेकिन जैसा कि उसे बताया गया था कि सब कुछ भगवान देखते हैं, भगवान हैं, तो वो सुबह उठता है और क्या करता है, एक पत्र लिखता है। वो भले ही किसान था लेकिन वो इतना जानता था कि एक पत्र लिख सके। वो पत्र लिखता है। पत्र किसको लिखता है? किसी इंसान या किसी रिश्तेदार को नहीं, पत्र लिखता है भगवान को। जी हाँ दोस्तों, भगवान को। इसीलिए इस चैप्टर का नेम ही पड़ा ALetter to God, यानी एक पत्र भगवान के लिए। तो वो पत्र लिखता है भगवान के लिए, उसमें लिखता है कि भगवान मेरी पूरी खेत बर्बाद हो चुकी है, मुझे सौ पीसेस की ज़रूरत है ताकि मैं अपने खेतों को दोबारा बो सकूं और हम लोग इस भूखे ना मरे। वो इस पत्र को लिख के एड्रेस गॉड डाल देता है और ले जाके उसको कहाँ, लेटर बॉक्स में डाल देता है, शहर ले जाके। यहाँ तक तो ठीक, लेंचो ले आके पत्र डाल दिया। अब जब ये पोस्टमैन आता है सारे लेटर्स निकालने के लिए, तो जब ये लेटर देखता है लेंचो का टू दी गॉड, मतलब गॉड को कौन, तो वो अपने जीवन काल में अभी तक का जितना भी उसका जीवन था, जितने भी उसने पत्र पहुंचाए थे, ऐसा एड्रेस वाला पत्र तो उसने नहीं देखा। पहले तो बहुत हंसता है, बहुत हंसता है, उसको ले जाता है पोस्ट मास्टर को दिखाता है, कहता है ये देखिए एक लेटर आया है, वो भी गॉड को देना है। तो जितने भी वहाँ पे डाकखाने में कर्मचारी रहते हैं सारे बहुत हंसते हैं, बहुत हंसते हैं। लेकिन जब उस पत्र को खोल के देखते हैं पोस्ट मास्टर और देखते हैं कि मतलब मैटर सीरियस है, तो वो कहते हैं कि इतना गहरा विश्वास, यहाँ पे इस पूरी कहानी में बहुत अच्छी बात पोस्ट मास्टर ने बोली है कि काश मुझे भी भगवान पे इतना विश्वास हो पाता। सही बात है, सारे लोग इतना गहरा विश्वास भगवान पे नहीं कर पाते हैं। तो कहते हैं काश, तो पहले तो ये पोस्ट मास्टर कहता है कि मैं इसके विश्वास को टूटने नहीं दूंगा, इतना गहरा विश्वास है, कुछ तो मदद करनी चाहिए। एज ए चैरिटी इन्होंने अपने दोस्तों से जो डाकखाने में थे, उन कर्मचारियों से और अपने सैलरी से पैसा को इकट्ठा करके बहुत सारी पैसे मिला के सत्तर पीसेस ही हो पाए, सौ पीसेस एफर्ट करना पोस्ट मास्टर के बस के बाहर था। तो उसने सत्तर पीसेस इकट्ठे किए और उस लेटर में रखवा के पोस्टमैन से डलवा दिया।
अब जब अगले संडे को ले, लेंचो जो है आता है देखने के लिए कि भगवान ने मेरी मदद की नहीं तो वो जाता है लेट, लेटर बॉक्स लेटर बॉक्स से निकालता है अपना लेटर तो उसमें निकालता है पैसा निकालता है उसको बिल्कुल भी नहीं हैरानी होती कि मुझे सत्तर पीसेस भगवान ने दिए हैं क्योंकि इतना गहरा विश्वास होता ही है उसका। अब आप मान लीजिए पैसा मांग लीजिए भगवान जी दस हज़ार दे दीजिए और आपको मिल जाए तो बिल्कुल हैरान होंगे। लेकिन यहाँ लेंचो को बिल्कुल भी हैरानी नहीं है कि उसे सत्तर पीसेस भगवान ने भेजे हैं। जब वो पैसे गिनता है तो कहता है भगवान तो गलती नहीं कर सकता, ये तो सत्तर पीसेस, उसका पूरा चेहरा गुस्से से लाल हो जाता है। और वो फिर तुरंत जाता है, तुरंत लेटर और इंक लेके आता, लिखता है कि आपने मुझे सत्तर पीसेस ही भेजे हैं, मुझे सौ पीसेस की ज़रूरत थी और आप तो गलती नहीं कर सकते। तो फिर वो लिखता है कि अगली बार इन डाक खानों के कर्मचारियों द्वारा मत भेजना, ये लोग चोर और ठगों की टोली हैं। मतलब समझना है, जिन लोगों ने मदद की, अभी से तो पता नहीं है, वो कह रहा है कि ये लोग क्या है, ये लोग चोर हैं, इनके द्वारा पैसा मत भेजिएगा। ये कहानी यहीं पे समाप्त हो जाती है। इस कहानी में राइटर ने यही दिखाया कि कि अगर हमें विश्वास हो किसी चीज़ पे तो वो चीज़ें संभव हैं, क्योंकि अगर ये नहीं करता, विश्वास नहीं करता, तो शायद उसको पैसे नहीं मिलते हैं। तो यही हम इस कहानी का स्टोरी है। Thanks for watching. अगर मेरी वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल है, अगर आपको स्टोरी समझ में आई हो तो सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।